केंद सरकार की गाइडलाइन के तहत राज्य सरकार दुवारा 7 सितंबर सोमवार से मंदिर खोलने के लिए जारी कोरोना गाइडलाइन का पालन करते हुए युवा उद्योगपती पूरण आजना के मुख्य आतित्य में एवं पालिका अज्यक्ष शुबास चंद्र शार्दा की अध्यक्षता में डाबेश्वर महादेव मंदिर के कपाट शुद्धानू के लिए खोले गए मंदिर समीती प्रवक्ता मनोहर माली ने बताया कि इस अउसर पर युवा उद्योगपती पूरण आजना पालिका अज्यक्ष शुबास चंद्र शार्दा पार्षत बंचीलाल राईवाल रवी सोनी आधी ने मंदिर में जलावी शेक वो पूजा अर्चना की इस मोके पर मंदिर परीसर में ग्रीन निम्बाहेडा अभियान के तहट पोधार उपन भीक किया गया इस अउसर पर मंदिर पूजारी प्रकाश गीरी महराज, मंदिर समीती उपाद्यक्षव सरपंच, बोप राज टांग, पाशत खेमराज कुमावत, जावित खान, पाशत प्रतिनदी धर्मपाल जाट, राजे स्तांग, मंदिर समीती कोशात्यक्ष गोविंद कुमार सोनी, उस्ताथ चतरगुच कुमावत, पत्यकार आनंद सालेचा, कनयालाल कुमावत, ललित लोहार, अनिल माली, विश्टो माली आदी मोजुद रहे